दोस्तों पोशन विशेशक्यों की माने तो एक ग्लास दूद स्वास्थय का भंडार है। शक्र के अलावा कुछ चीजें हैं जिसे मिलाकर पी सकते हैं जो आपके लिए काफि फायदे नद हो सकता है। नदेशी नहीं प्रक्षी सभी बातन समय में पहरें जोद सब गया सकते हैंपे नियूदा है। शहरों में इस तरह का दूट ढून पाना थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन अगर संबव हो तो यही दूट पेना चाहिए इन दिनों हमारी जीवन शैली ऐसी है कि हम हर चीज पैकेट वाली इस्तिमाल करने लगे हैं दूट भी अधिकतर लोग पैकेट वाला ही लेते हैं पैकेट वाला दूट ना ताजा होता है और ना ही जैविक आयुरुविद की अनुसार ताजा, जैविक और बिना हार्मोन की मिलावट वाला दूट सबसे अच्छा होता है पैकेट में मिलने वाला दूद नहीं पीना चाहिए कुछ लोगों को कच्चा दूद अच्छा लगता है फ्रिच से दूद निकाल कर बिना उबाले सीधे ही पी जाना सेहत के लिए अच्छा नहीं माना जाता आयुरुद मानता है कि दूद को उबाल कर गर्म अवस्था में पीना चाहिए दूद पीने में भारी लग रहा हो तो उसमें थोड़ा पानी मिलाया जा सकता है ऐसा दूद आसानी से पच भी जाता है जिन लोगों को दूद हजम नहीं होता उनके लिए दूद पीने का एक और तरीका है दूद में एक चुटकी अधरक, लॉंग, इलाइची, केसर, दालचीनी और जैफल आधी को मिलाए इससे आपके पेट में अतिरिक्त गर्मी बढ़ेगी जिसकी मदद से दूद हजम होने में आसानी मिलेगी अक्सर किसी ना किसी वज़ा से हम रात का खाना नहीं खा पाते आयरुवित के अनसार ऐसे इस्तिती में एक चुटकी जैफल और केसर डालकर दूद पी ले इससे नीन भी अच्छी आती है और साथ ही शरीर को उरज़ा भी प्राप्त हो जाती है अगली बार से जब रात का खाना ना खाएं तो इस तरह का दूद पी सकते हैं आयरुवित का कहना है कि किसी भी नमकिन चीज के साथ दूद का सेवन ना करें क्रीम सूप या फिर चीज को नमक के साथ ना खाएं दूद के साथ खट्टे फल भी नहीं खाने चाहिए आम तोर पर दूद इन चीजों के साथ मिलकर रियक्शन कर जाता है ये बात आपने कई बार सुनी होगी कि दूद के साथ मचली का सेवन नहीं करना चाहिए आयरुवेद का मानना है कि ये दी दूद और मचली का सेवन एक वक्त पर किया जाए तो इससे तवचा खराब हो जाती है तो चाह पर सफेद वा बूरे दब्बे उबने लगते हैं